बडूनी पुलिस ने पकड़े अवेध हतियारों के सोदागर आठ अवेध हतियार और नौ जिन्दा कार्टूस साथ ही दो बाइक बरामत की हैं पकड़े गए आरूपियों की छेतर में अवेध हतियार खपाने की यूचना थी सचिन रावत, कल्ला उर्फ, काली चुरन रावत, अर्विंद उर्फ, कल्ला रावत और साहब सिंग परिहार नामा कवेध हतियारों के सोदा कर गरफतार हुए हैं बडूनी पुलिस को मिलेगा 20,000 रुपे का इनाम एस पी अमन सिंग राच्वार ने प्रेस कॉंफरेंस में इस बात की खोश्णा की इस दुरान एस पी, आरडी प्रिचापती और बडूनी थाना प्रभारी रविंदर शर्मा भी मौचूद रहे समधाता संगम कुछवाह की रिपो संपत्ति सबंदी अपरादियों के खिलाफ अभियान चलाए जा रहा है जैसा कि आप लोग जानते हैं कि इस तरह की जो घटना एगटित होती है उसमें अवैध जो शेष्टर रहते हैं जो अवैध पक्ता हो पिस्टा लों का बहुत उप्यूँ किया जाता है किसी को दस्टिकत देखते हुए पुरे जिले में थानवरवारी को निद्वीशित किया गया था जो भी अवैध आमस के सप्लाइर हो उनको नज़र रखी जाए और जैसी फुक्ता सूचना मिलती है उसको कारवाई की जाए कल थानवरवारी बड़ावी रविंद्र शर्मा इनको सूचना मिले कि सचिन रावत नाम का आदमी जो की आम सप्लाइ करता है वो आम सप्लाइ करने आ रहा है इसको पहले इन्होंने टीम बनाई उसको पिक किया उसके बाद में उसने और इंफोरमेशन दी कि तीन चार कि पिस्टर नौ जिंदा राव और एक देशी भर्मार बन पूप में ली है इसमें एक जो अपरादी है अर्विंद्रावत इनका क्रिम्नल रिकॉर्ड है पूर से अन्य जो अपरादी है उनके क्रिम्नल रिकॉर्ड और उनकी सप्लाइचेन के ओपर हम लोग काम कर रहे है पर आशेर उस पे जल्दी हमें साथ अदा में लेगे